जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज है साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि आज यानी कि 30 अप्रैल 2022 को जो साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, तो सूर्य ग्रहण कब से शुरू होगा, कब समाप्त होगा, सूतक कब से लगेगा और सूतक कब समाप्त होगा। साथ ही साथ हम बताएंगे कि यह सूर्य ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा, क्या यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई देगा, इसकी भी जानकारी हम देंगे आपको इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। ग्रहण एक खगोलीय घटना है और ज्योतिष के नज़रिए से देखा जाए तो ग्रहण को अशुभ माना जाता है और इस समय कोई भी शुभ कार्य करना वर्जित है। और ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को कुछ जरूरी नियमों का पालन करने का सलाह दिया जाता है ताकि उनके गर्भ में पल रहे शिशु को किसी भी तरह का नुकसान न पहुंचे। यह प्रथा कोई नई नहीं है, यह पुराने समय से ही चली आ रही है। आज यानी 30 अप्रैल शनिश्चरी अमावस्या के दिन सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। यह सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को मध्य रात्रि उपरांत बारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होकर चार बजकर सात मिनट तक रहेगा। बात करें सूतक काल की, तो सूर्य ग्रहण के 12 घंटे पहले सूतक काल शुरू हो जाता है, जो कि सूर्य ग्रहण के साथ ही समाप्त होता है। तो सूतक काल आज यानी 30 अप्रैल को दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट पे शुरू हो जाएगा, जो कि ग्रहण के साथ ही चार बजकर सात मिनट पे समाप्त होगा। सूतक काल से लेकर ग्रहण तक मंदिर के कपाट बंद कर दिए जाते हैं, पूजा पाठ वर्जित माना जाता है। बात करें ग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा, तो दोस्तों सूर्य ग्रहण का रात में लगना ही इस बात का सूचक है कि यह भारत में दिखाई नहीं देगा। यह सूर्य ग्रहण दक्षिण अमेरिका के दक्षिण पश्चिम भाग, प्रशांत महासागर में, अंटार्कटिका में और अटलांटिक में दिखाई देगा। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके बावजूद साल 2022 के पहले सूर्य ग्रहण से जुड़ी कोई जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगी।